Welcome friends to my YouTube channel PO Guide Tips and Tricks. मैं संजय विश्वास आप सभी का स्वागत करता हूँ इस चैनल पे। आज हम इस वीडियो में देखेंगे finacle में किसी भी SOL का जितने भी Agents है या सिंगल एजेंट का किसी भी Period का टोटल Investment Value हम Scheme वाइज एक ही रिपोर्ट में हम Scheme वाइज Generate कर सकते हैं finacle में। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो चलिए यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम finacle में लॉगिन कर लिया है। तो यहाँ पे finacle पे लॉगिन करने के बाद जो मेनू यहाँ पे हम इन्वोक करेंगे वो है H D S A I P. तो यहाँ पे मेनू शॉर्टकट पे हम H D S A I P menu को यहाँ पे टाइप करेंगे एंड फिर यहाँ पे गो ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, या तो आप कीबोर्ड से एंटर भी प्रेस कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे D S A enquiry and printing option यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाएंगे एंड यहाँ पे हम प्रिंट सेलेक्ट करेंगे फंक्शन। देखिए यहाँ पे जो रेड कलर के स्टार मार्क्स है ये मैंडेटरी फील्ड है, इसको हमें इनपुट देना ही है। एंड फिर देखिए SOL आईडी बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे आप जिस SOL पे लॉगिन किए हैं उस SOL रहेंगे। अगर आप चाहते तो इसको एडिट भी कर सकते हैं, दूसरे SOL का भी रिपोर्ट आप Generate कर सकते हैं, वो यहाँ पे एडिटेबल है। फिर अगर आप सिंगल एजेंट का Investment Value देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको उसका एजेंट आईडी यहाँ पे डालना पड़ेगा, D S A ID from and to. वो कैसे करते हैं सिंगल एजेंट का, वो हम जो पहले वीडियो हम अपलोड किए हैं उस वीडियो आप अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएंगे सिंगल एजेंट का कैसे रिपोर्ट निकाल सकते हैं। एंड हम यहाँ पे इस SOL का जितने भी Agents है सब का यहाँ पे रिपोर्ट Generate करेंगे। तो यहाँ पे हम डी एस ए I D को ब्लैंक रखेंगे। फिर यहाँ पे Period फ्रॉम जो ऑप्शन है, जिस Period का आप रिपोर्ट देखना चाहते हैं एंड Generate करना चाहते हैं तो हम लास्ट मंथ का करेंगे। तो लास्ट मंथ के दिसंबर मंथ के from period from and period to date डालेंगे। एंड फिर यहाँ पे देखिए रिपोर्ट टू जो ऑप्शन है यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं। हम यहाँ पे एस पी एम या पी एम यहाँ पे टाइप कर देंगे। एंड फिर रिपोर्ट टाइप जो ऑप्शन है यहाँ पे देखिए D S A score board report जो ऑप्शन है डिस्क्रिप्शन एंड इसका जो रिपोर्ट टाइप है D S A score card, इसको यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे। एंड फिर यहाँ पे M T R file name automatically Generate हो जाएंगे। एंड फिर यहाँ पे हम गो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक बैच फाइल यहाँ पे लॉन्च हो जाएंगे। देखिए batch program successfully launch and इसका रिक्वेस्ट आईडी भी Generate हो गया है। एंड फिर इस रिपोर्ट को देखने के लिए हम यहाँ पे जो मेनू यहाँ पे इन्वोक करेंगे वो है एच पी आर। तो एच पी आर मेनू को यहाँ पे हम मेनू शॉर्टकट पे टाइप करके यहाँ पे गो पे क्लिक करेंगे एंड फिर रिपोर्ट को यहाँ पे फेच करेंगे।
तो यहाँ पे नहीं आया है अभी तक, तो हम थोड़ी वेट करेंगे। अगर रिपोर्ट ज़्यादा लार्ज हो तो यहाँ पे आने में थोड़ा देर होते हैं, लेकिन वो जल्दी आ, आ जाता है थोड़ा वेट करने के बाद। तो यहाँ पे हम देखेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे report on Y D Y T D score card for D S A, यहाँ पे रिपोर्ट नेम आ गया है। इसको हम सिलेक्ट करके प्रिंट स्क्रीन करेंगे तो यहाँ पे ये रिपोर्ट यहाँ पे डिस्प्ले होंगे। तो यहाँ पे हम थोड़ी वेट करेंगे, ये आ रहा है। तो देखिए आ गया है Y T D sourcing D S A Y score card. तो यहाँ पे जो पीरियड हमने डाला था तो देखिए वो पीरियड यहाँ पे मेंशन हुआ है। एंड फिर देखिए रिपोर्ट, यहाँ पे देखिए Scheme वाइज आपको मिलेंगे। तो देखिए यहाँ पे आर डी, आर डी का इस डी एस ए, इस एजेंट के कितने इन्वेस्टमेंट है, जो पीरियड हमने डाला है वो यहाँ पे आपको दिखेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट जो डी एस ए है उसका आर डी, ऐसे R D, T D, M I S, K V P, N S C, जितने भी स्कीम्स है जहाँ पे एजेंट के थ्रू से अकाउंट हम ओपन कर सकते हैं उसका लिस्ट यहाँ पे आ जाएंगे Scheme वाइज। तो देखिए नेक्स्ट जो एजेंट है उसका D S I D है एंड वो आर डी में कितने इन्वेस्टमेंट हुआ है उसके थ्रू से। तो ऐसे करके देखिए यहाँ पे आर डी का नेक्स्ट जो एजेंट है उसका भी आ गया है, total investment value R D है। तो ऐसे करके जितने भी Scheme है हर एक Scheme, Scheme का आएंगे। तो देखिए यहाँ पे के वी पी है, के वी पी इस एजेंट के थ्रू से जितने भी इन्वेस्टमेंट हुआ है इस Period में वो यहाँ पे मिलेंगे। तो ऐसे करके जितने भी Scheme है जिसके, जिस Scheme में एजेंट थ्रू से इन्वेस्टमेंट होते हैं तो उस Agents का, किसी भी एजेंट का आप सिंगल एजेंट का भी यहाँ पे रिपोर्ट निकाल सकते हैं। एंड आपके SOL में जितने भी Agents है वो एस, एस एस हो सकता है, M P K B Y agent भी हो सकते हैं। तो देखिए हर एक एजेंट का इस जो Period हमने सिलेक्ट किया है, देखिए यहाँ पे एम आई एस है, जितने भी Investment Value है यहाँ पे शो होंगे। तो जो, जो Period हमने सिलेक्ट किया है ये रिपोर्ट वही Period का है। देखिए यहाँ पे एन एस सी है, एजेंट कोड है, उसके Investment Value सारी यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो अगर आपको ऐसे कोई रिपोर्ट मांगता डिवीजन ऑफिस या सी ओ या आर ओ से, तो आप finacle में easily H D S A I P menu को इन्वोक करके यहाँ पे एजेंट आपके ऑफिस में जितने भी Agents है उसके टोटल Investment Value किसी भी Period के लिए निकाल सकते हैं। Thank you friends for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली कोई वीडियो में।